आज पढ़ेंगे समीकरण, समीकरण के प्रकार। जी हाँ, टाइप ऑफ इक्वेशन। साथियों, क्या आप जानते हो क्या कि रैखिक समीकरण किसे कहते हैं और द्विघात समीकरण किसे कहते हैं? पता है आपको कि नहीं? बताइए। रैखिक समीकरण को एक और भी नाम से बोलते हैं, जिसे बोलते हैं सिंपल इक्वेशन, या फिर इसको अंग्रेजी में बोलते हैं सरल, सॉरी इंग्लिश में सिंपल इक्वेशन और हिंदी में इसको बोलते हैं सरल समीकरण। ओके साथ ही मेरे द्विघात समीकरण, इसको इंग्लिश में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Quadratic equation. ऐसा समीकरण जिसमें अधिकतम दो घात होती है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहलाता है। इसका जो बेसिक या स्टैंडर्ड फॉर्म होता है इसका वाले का दिख रहा है ना, वो ए एक्स स्क्वायर धन बी एक्स धन सी बराबर जीरो इस फॉर्म का होता है, जिसे मिश्र द्विघात समीकरण भी कहते हैं। और जो शुद्ध द्विघात समीकरण होता है उसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है a x square plus c बराबर जीरो, इस तरीके का होता है। ठीक है। और ऐसा समीकरण जिसमें कोई प्रकार की पावर ना हो, ओनली इक्वेशन हो, उसमें कोई घात ना हो, जैसे ए एक्स प्लस सी बराबर जीरो इस फॉर्म का होता है। अभी और विस्तार से पढ़ेंगे। जैसे यहां पर द्विघात समीकरण का देखिए, सारे टॉपिक क्लियर होंगे, don't worry. दिख गया? ऐसा समीकरण जिसमें चर पद की अधिकतम घात दो होती है वो द्विघात समीकरण कहलाते हैं। चर पद की अधिकतम घात दो होती है। जैसे देखो यहां पर क्या है, x की पावर टू है, यहां पर क्या है, टू है। ठीक है। तो आप कहोगे फिर इसके अलावा भी कुछ हो सकता है क्या? हाँ, इसके अलावा भी हो सकता है। जैसे देखो, जैसे अगर हम इसकी बात करें, अब मान लो कि तीन यक्स का स्क्वायर धन सात यक्स नौ यक्स घात तीन, क्या ये द्विघात समीकरण है? बोलो यस या नो। वर्तिका, हाँ कमेंट आ रहा है, गुड। नहीं है, नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें जो मैक्सिमम पावर है एक्स की वो तीन है, तो ये क्यूबिक इक्वेशन है, नॉट द्विघात, क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। तो अधिकतम पावर क्या होनी चाहिए? अधिकतम पावर जो है पूरे इक्वेशन में वो दो होनी चाहिए, दो से ज्यादा कहीं नहीं होनी चाहिए। ये द्विघात हो गया। और वो कहीं भी हो सकती है पावर, जरूरी नहीं कि स्टार्टिंग में ही होगी। जैसे देखो ऐसे भी, ये भी क्या है, इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ये भी द्विघात समीकरण है। आइए मेन पॉइंट पे चलते हैं। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। कहते हैं कि जीत अगर हासिल करनी है ना तो काबिल बनिए, क्योंकि किस्मत की रोटी तो कुत्ते को भी नसीब हो जाती है, तो इतनी बड़ी बेइज्जती नहीं सहने का, ठीक है। और स्टॉप विशिंग स्टार्ट डूइंग, कामना करना, इच्छा करना बंद कर दीजिए, कर्म करना शुरू कर दीजिए। अगर आप जिंदगी में टारगेट के पीछे भागोगे, टारगेट और दूर भागेगा, है ना। और अगर अपने काम पे फोकस करेंगे तो जो आपका उद्देश्य है, टारगेट है, जो आपकी शौक है, सपना है, वो आपके पीछे भागेगा। समझ रहे हो? यानी अगर आप काम के पीछे भागोगे तो सपना आपके पीछे भागेगी। समझ गए? चलो फिर इंटरनेट प्यार, मतलब क्या बोलते हैं, इंटरनेट वाले जो हैं प्यार वाले, वो लोग आए पढ़ाई पे। जो भी छात्र टेलीग्राम पे अब तक ज्वाइन नहीं किए हैं वो हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लें, जिससे कि उन्हें सारी फ्री क्लास की नोटिफिकेशन, अपडेट आदि आदि चीजें मिल सकें। ये लक्ष्य बैच चल रही थी ना, थोड़ा सा स्टार्टिंग में पढ़ाना जरूरी था, परिचय बाद में होता रहेगा क्योंकि कुछ लोग आते हैं बहुत ही उम्मीद के साथ, तो ये बहुत ही जरूरी है बताना, इंपॉर्टेंट बातें। ये लाइव नंबर आठ है U P DELED second semester का लक्ष्य बैच है, जिसमें आठ टॉपिक पढ़ेंगे समीकरण के प्रकार, टाइप ऑफ इक्वेशन। ये थोड़ा ज्यादा इधर सब खिसका दिया गया यार, बड़ा मुसीबत कर रहा है ये। चलो तो आ गए, चले चलो भाई। समीकरण के प्रकार पढ़ने के पहले सबसे पहले हम पढ़ेंगे एक चर राशि वाले समीकरण और दो चर राशि वाले समीकरण। शोएब खान, मेनूर शेख, महेश चौरसिया, आरुषि पटेल, आरती राय आ, और दुआ कुमारी, हम्म सबके कमेंट्स आ रहे हैं। डन, दिख रहा है ना? वीडियो क्वालिटी चेंज कर लो फटाफट। चलो लीनियर इक्वेशन, ये क्या उनसी बीमारी का नाम है? ऐसा इक्वेशन जिनमें ओनली एक घात होती, जो अभी मैं बताया था। Linear equation in one variable, एक चर राशि में रैखिक समीकरण। जैसे देखो एग्जांपल यहाँ पे देखो पहले, बाकी चीजें छोड़ो। ऐसा समीकरण जिसमें सिर्फ वन वेरिएबल हो और उसकी पावर भी वन ही हो। वेरिएबल और कांस्टेंट तो सभी अच्छे से जान रहे हो क्योंकि ऑलरेडी मैं बेसिक में पढ़ा चुका हूं। नहीं जानते हो तो पहले बेसिक मैथ सीख लो भैया।
ठीक है बाबू भैया, चलें आगे। चलो तो ये एग्जाम्पल यहां पर हो गए। इस तरीके के और भी हो सकते हैं, इस तरीके के और भी हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं। जैसे देखो मान लो मैंने लिख दिया नौ एक्स, क्या ये भी वही है? एक चर राशि में रैखिक समीकरण है, हाँ या नहीं बताओ। यस। क्या दूसरा भी एक चर राशि में रैखिक समीकरण है? बोलो यस या नो। हम्म, क्या तीसरा भी एक चर राशि में रैखिक समीकरण है? हम्म, नहीं ना। चलो आगे। रोहित आए हो? ठीक है, पहला है, दूसरा नहीं है क्योंकि इसमें अधिकतम दो घात है, तीसरा भी नहीं है। अभी सब क्लियर हो जाएगा, पहले परिभाषा देख लीजिए एक बार, अभी मोटा मोटा देख लो फिर सब क्लियर हो जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लो इनका फटाफट। चलो इसका पीडीएफ हम pvrstudy के टेलीग्राम चैनल पे भेज देंगे क्लास के बाद में। Linear equation in two variable, दो चर राशि वाला रैखिक समीकरण। इसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है ए एक्स, ए रुकना रे दादा, A x plus B y plus c बराबर जीरो के रूप का समीकरण जो होता है वो दो चर राशि वाला रैखिक समीकरण कहलाता है। ठीक है, ऐसा समीकरण जिसकी अधिकतम घात एक होती है वो रैखिक समीकरण कहलाता है। क्योंकि ये चीज मैं नहीं बताया था अभी तक आपको, इसलिए यहाँ पे लिखा है अलग से। एग्जाम्पल तो वही सब अभी बताता आया हूं, वही सब है, कुछ नया तो है नहीं। लिखो जल्दी, स्क्रीनशॉट लो फट से। चलो बहुत जल्दी जल्दी बोलता हूं क्या, स्क्रीनशॉट ले लो बाबू इनका ले लो। पंकज आए हो? लवकुश, माही यादव, हम्म हम्म चुपचाप पढ़ रहे हो ना, कुछ लोग बोल नहीं रहे हो। श्वेता कुमारी, हम्म कमेंट आ रहा है। राकेश प्रजापति। तो आओ चलो देखो यहाँ पर बात क्या क्या कर रहे थे हम लोग। अब मुझे बताइए यस या नो में जवाब देना। तीन एक्स वाई प्लस पांच बराबर जीरो, इसमें कौन एक चर राशि में रैखिक समीकरण है बताओ? Linear equation in one variable A B C में कौन सा है? बहुत अच्छा, वेरी गुड, वेरी गुड भाई। ये दुआ कुमारी बहुत बोल रही है यार, मुझे गुस्सा लग रही है इसके कमेंट पे, कमेंट पे कमेंट, कमेंट पे comment, copy paste copy paste, मतलब मैं क्या ही करूं, ना देखूं मैं। हाँ, जो पढ़ने वाले हैं चैट के चक्कर में ना पढ़ें, वो सिर्फ पढ़ाई करें। जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो ध्यान दें, फोन को ऐसे करके पकड़ें, ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके पकड़ो, कमेंट हटा दो, ठीक है, समझ रहे हो? ये बगल में क्रॉस का ऑप्शन आता है, कमेंट ऐसे क्रॉस कर दो, चुपचाप पढ़ाई करो, तब बढ़िया रहेगा। ऐसे पूरा स्क्रीन में दिखेगा, बड़ा दिखेगा, अच्छा दिखेगा। ऐसे किए रहते हो तो तुम्हें थोड़ा सा दिखता है और उसी में कमेंट वमेंट आता रहता है ना, ऐसे मजा नहीं आती ऐसे। हाँ, जब क्वेश्चन पूछा करें तो घुमा के बता दिया करो एक बार, ठीक है। इसका आंसर है सी वाला। ये क्या है? एक चर राशि में रैखिक समीकरण है, बट ये दो चर राशि में है बाबू, एक चर राशि में नहीं है, ये द्विघात समीकरण है, ठीक है। तो और क्या था इसमें, और कुछ समझाना है क्या? अच्छा देखो, अभी हल करना बताऊंगा, थोड़ा सा और भी देख लो। अब मुझे ये बताना, ये पी नंबर है, अब बताओ ये जेड नंबर है, इसमें कौन एक चर राशि में रैखिक समीकरण है बताओ। राकेश कह रहे हैं बोर्ड वाइट दीजिए, काहे काहे माँ का तकलीफ है, आँख के लिए आरामदायक है ना ये। अबे रुक जा, चलो डन, आगे बढ़े। ठीक है, जेड वाला है, कौन सा है बाबू भैया? जेड वाला है, जेड वाला है। देखो कैसे, ये है नहीं क्योंकि इसमें दो चर है, एक यक्स एक वाई, इसमें भी दो चर है, इसमें भी दो चर है, दो घात भी है, तो यही है अकेला प्यारा सा। चलो मिटाऊं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये बच्चों के फीडबैक हैं, इस तरीके के बहुत सारे कमेंट हैं, बट यहाँ पे मैं ला नहीं पाता, पैनल में कुछ पड़े हैं वही दिखा देता हूँ, आप लोग जाने कि लोगों की क्या राय है। अब देखेंगे टाइप ऑफ इक्वेशन, समीकरण के प्रकार, है ना। अभी स्टार्टिंग में इनके बारे में थोड़ा बहुत मैं बताया था, लेकिन अब विस्तार से। चलो भाई, सरल समीकरण या इसे रैखिक समीकरण भी कहते हैं, इंग्लिश में इसे सिंपल इक्वेशन बोलते हैं, ठीक है, लीनियर इक्वेशन भी बोलते हैं इसको। रैखिक समीकरण मतलब लीनियर इक्वेशन, ओके, या सिंपल इक्वेशन। द्विघात समीकरण जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Quadratic equation. तीन घात समीकरण, इन्हें क्यूबिक इक्वेशन बोलते हैं। दिखाऊंगा डेमो सबका दिखाऊंगा, एग्जांपल, सब्र करो। और यन घात समीकरण एक ऐसा इक्वेशन जिसमें घात की कोई लिमिट ना हो, वो यन घात कहलाता है। जैसे मान लो मैंने लिख दिया कुछ भी वगैरह वगैरह, घात बहुत बड़ी हो, ठीक है। रैखिक समीकरण या सरल समीकरण का हल बहुत आसान होता है। इसमें मुझे कोई बताए एक्स का मान क्या आएगा, मजा आएगा इसमें, बहुत मजा आएगा। ये कक्षा तीन चार के लेवल का है, बताओ, DELED का सिलेबस में है लेकिन। चल भैया बताओ ना राजा, चलो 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 जल्दी से बताओ भाई, कितना आएगा एक्स की वैल्यू। देखिए इसमें अगर आप इनका क्या करोगे, जो कांस्टेंट है उन्हें ट्रांसफर करोगे दूसरी साइड में, तो क्या होगा, जो वेरिएबल्स है उसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हो बस।
क्वालिटी बहुत गंदी आ रही है, मीन्स हमें बढ़ानी पड़ेगी। चलो मैंने बढ़ा लिया। आओ, यक्स का मान कोई बताया? ऐसी महान आत्माओं में से वो कौन सी आत्मा है जिन्होंने यक्स का मान बताया है? उनका नाम है भूपेश चतुर्वेदी। ठीक है भूपेश। शिल्पी चौहान, काहे ढिंडोरा पीट रही हो? जाती हाथ जातू नहीं, कह रही है हम जात ही, सभी जान ले, जेका चले खो चलाना है तो हम जात ही। इनको ऐसे लिख देंगे तीन एक्स को बराबर के नीचे बराबर, इधर ट्वेल्व था इसको ऐसे रहने देंगे। देखिए जो जिस टाइप के हैं वो उन्हीं के साथ इकट्ठा होते हैं, समझ रहे हो? तो ये कांस्टेंट था तो कांस्टेंट इधर आ जाएगा, यानी जो अचर पद है घटाओगे तीन आएगा, ये तीन इधर जाएगा, इसके साथ भाग में हो जाएगा, यक्स का मान एक आएगा। ठीक है, सभी को समझ में आया? कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं ना? जंगल में आप लोग कुछ देखे होगे नहीं? कभी कभी डिस्कवरी वगैरह देखा करो यूट्यूब में सर्च करके, या वैसे भी गांव देहात में देखे होंगे। अगर जानवरों की झुंड है तो भैंस भैंस की झुंड इकट्ठा होती, गैया की इकट्ठा होती है, होती नहीं है? और कुछ घर में गैया भैंसियों में इतनी मोहब्बत होती, कोई इकट्ठा हमेशा रहती है, वो अलग बात है। ठीक है, तो वैसे मैं कहना ये चाहता हूँ कि इनमें क्या है, ये भैया एक कैटेगरी के थे क्योंकि ये कांस्टेंट थे, तो ये आपस में जुड़ घट जाएंगे, इनमें आगे कुछ उम्मीद है, कुछ हो सकती है। ठीक है, समझ रहे हो? मतलब नौ और बारह मिलकर के इन्होंने कुछ किया, इसमें जोड़ घटाना तो तीन आ गया, यानी कुछ नया मिला। अगर इनको इन्हीं के साथ रखेंगे तो कुछ नहीं मिलने वाला है, समझ रहे हो कि नहीं? हम्म, क्योंकि जुड़ेगा ही नहीं, ना जुड़ेगा ना घटेगा, इधर आएगा तो इसके साथ एक क्रिया प्रक्रिया कर सकता है। इसमें y का मान क्या आएगा? देखो ये आठ वाई एफ ए लिख लेंगे, बराबर के नीचे बराबर लगा दो, ये माइनस पाँच है, ये इक्कीस इधर जाएगा, प्लस में है इधर माइनस हो जाएगा, माइनस माइनस जुड़ जाता है साथी मेरे, तो ये माइनस छब्बीस हो जाएगा, और ये आठ इधर गुणा में है, y के साथ इधर भाग में हो जाएगा। बस दिख नहीं रहा क्या ये? इसे दो से डिवाइड करोगे तो माइनस तेरह बटा चार आएगा। ठीक है, नहीं दिखा क्या ये?
हाँ भैया रुका रहा हो, नहीं दिखान तो लिया, अब कहाँ दिखावे करे दिखान। अच्छा अब सभी मुझे ये बताओ, डी वाले में बताओ कितना आएगा, डी वाले में, इसमें बताओ कितना आएगा यक्स का मान, जल्दी से ऐसे कमेंट करो। डी फाइव अगर पांच आ रहा है तो, अगर दस आ रहा है तो डी दस, या जो भी आ रहा है ऐसे मिल, डी मिला के बताओ। चलो कोई कह रहा साढ़े तीन आएगा। अरे इनको बस ऐसे छोड़ देना, इससे ज्यादा हल नहीं करना है। हाँ इन्हें सही बटा में चेंज करोगे आप, मिस फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो हो जाएगा, लेकिन मैं उतना डीपली नहीं जाऊंगा। हमारा उद्देश्य है सिर्फ और सिर्फ यक्स की वैल्यू फाइंड करना, मोटा मोटा सिखाना आपको बस, उसको ज्यादा हल नहीं करेंगे। चलो भैया आओ देखो, इसमें पचासी यक्स ऐसे लिख लेंगे, बराबर के नीचे बराबर, ये पचपन ऐसे रहेगा, ये प्लस ट्वेंटी सेवन दूसरी साइड जाएगा तो माइनस का ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ठीक है, याद रखना चिन्ह चेंज हो जाएगा। अब पचासी यक्स, चाहे तो इनको ऐसे एक लाइन और लिख लो भैया, दोनों निगेटिव है ये जुड़ जाएंगे, तो सात पांच बारह का दो हासिल एक और पांच दो सात एक आठ माइनस बयासी। इनको जोड़ने का एक तरीका बताऊं तुम्हें, देखो भैया पचपन में सत्ताईस जोड़े का है, जरा देखो मगर प्यार से कैसे। अगर हम इसको पचास मान लें, इसको बीस मान लें तो क्या होगा, पचास बीस सत्तर होगा। इसमें सात बचा था, इसमें पांच बचा था, सात पांच बारह होगा, तो सत्तर में बारह जोड़ोगे कितना होगा, बयासी होगा। सिंपल में बयासी लिख दो बिना जोड़े, तो क्या हो जाएगा, यक्स बराबर minus eighty two upon eighty five. इनको हल करो या ना करो, इनको यहीं छोड़ो। द्विघात समीकरण क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखिए थोड़ा सा। ऐसा समीकरण जिसमें चरपद की घात यानी अधिकतम घात मैक्सिमम पावर टू होती है वह क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहलाते हैं, द्विघात समीकरण कहलाते हैं। इनका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है a x square plus b x plus c equal zero. मेरे बोलने से किसी को कोई तकलीफ?
बढ़िया है, चलो आगे आइए। इनके एग्जाम्पल नीचे दिखे गए हैं, four x square plus nine x plus five equal zero या फिर ट्वेल्व वाई स्क्वायर प्लस इक्कीस वाई प्लस थ्री इक्वल zero. ये भी क्या है, उन्हीं के एग्जाम्पल है, अभी मैं समझाया था इनको। स्क्रीनशॉट लीजिए फट से इसका नंबर का। आइए द्विघात समीकरण में बात करते हैं साथियों। द्विघात समीकरण में दो प्रकार के द्विघात समीकरण होते हैं, एक शुद्ध द्विघात समीकरण, एक होता है मिश्र द्विघात समीकरण। शुद्ध द्विघात समीकरण वो होता है जिसमें एक घात वाला कोई ना हो, एकदम ओरिजिनल हो, ऐसे बोलते हैं ना। यानी इसमें देखो तीन एक्स का square plus five equal zero, इसमें कहीं ये वाला पद नहीं है, ये वाला पद नहीं है, देखो इसमें भी नहीं है ना। समझा कि नहीं समझा भैया? ऐसा समीकरण जिसमें कोई भी एक घात वाला पद ना हो वो शुद्ध द्विघात समीकरण कहलाता है। मिश्र द्विघात समीकरण मतलब ऐसा इक्वेशन जिसमें टू एंड वन दोनों पावर वाले इक्वेशन हो। जैसे देखो ये द्विघात वाला हो गया, ये ये एक घात वाला हो गया। भाई साहब यहाँ द्विघात लगी तुम्हें दिख ही रहा है, एक घात इसके खोपड़ी लगा दो कोई दिक्कत नहीं है, एक घात रहे या ना रहे कोई फर्क नहीं पड़ता है। इनका हल करने में मजा आएगा, ठीक है। चलो शुद्ध द्विघात समीकरण को हल करना, इसमें कोई यक्स की वैल्यू बताएगा? ईमानदार आदमी है कोई? बतावा हो, का नाम है तुहार? मानी नूर शेख, शोएब खान, राकेश, वर्तिका सिंह, सोनम दुबे, बिट्टू, पूजा यादव, हम्म सभी बताओ। चलो ओ चल भैया जाओ इधर। देखो ये माइनस में है, इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, इधर जाने पे ये चेंज हो जाता है, ठीक है। ये मतलब जान लो कि ये मायके से ससुराल चली गई, और मायके से ससुराल जाने के बाद बड़ी चेंजिंग आ जाती है, समझ रहे हो कि नहीं? मायके में चाहे गोबर के कंडी उपला भी बना रही हूँ, लेकिन ससुराल में जाके कहेंगे छी छी ओ my God, हम तो गोबर नहीं छूते हैं। देखो समझो पहले, छोड़ो सब। ये यक्स का स्क्वायर ऐसे रहेगा, ये पांच है, इधर आएगा ये गुणा में है आठ, तो ये भाग में हो जाएगा, ठीक।
अब समझो इधर, पहले इनको थोड़ा खिसकाओ इधर। गोबर ओबर का उपला कंडी कितने लोग जाना थे वो सभी लोग को पता ही नहीं। जगह करे दे सकेतन हम ध्यान किया इम जगह नहीं है। देखो यहां से जब स्क्वायर हटेगा तो दूसरी साइड में वर्गमूल का चिन्ह लगता है, तो ये पांच बटा आठ, ठीक है, ये आंसर आएगा, इसमें और कुछ नहीं किया जाएगा। ये नाइन वाई स्क्वायर ऐसे लिख देंगे और ये भैया उधर साइड जाएंगे तो माइनस का प्लस हो जाएंगे, ठीक। इसमें कोई वाई का मान बताए मुझे, मतलब तुम सभी लोग जान रहे हो, मतलब सब जान रहे हो, बहुत समझदार हो, सब जान रहे हैं, सब जान रहे हैं। एक लोग का आदेश है मेरा कमेंट पढ़ो, हमारा आदेश होगा कि तुम्हें ब्लॉक करो बस। चलो देखो इधर, तो वाई स्क्वायर भैया ये इक्यासी ऐसे रहेगा, ये नाइन इधर जाएगा भाग में हो जाएगा, ये आपस में लड़ाई झगड़ा करेंगे कट जाएंगे, y बराबर क्या होगा, स्क्वायर इधर से हटेगा उधर वर्गमूल हो जाएगा ऐसे। अबे जगह नहीं है, रुक जाओ। ये तो y बराबर प्लस माइनस तीन आएगा, कितना आएगा तीन ना, लिख लो भैया, छाप लो फटाफट, इनको मैं हटाऊंगा अभी यहां से, जल्दी लिखो, फट से लिखो लिखो लिखो। हो गए। चलिए अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग धीरे धीरे से, और इनको कर देते हैं छोटा छोटा कहीं के, लाओ साइड में जाओ। चलो अब चलो इनको लाओ लाइन पे, चल भैया आजा लाइन पे, रजा आजा, ये आ गए ना। चलो एक सौ चौवालीस पी का स्क्वायर, ए ये बराबर जीरो भी रहा यार। चलो अब बराबर ये हंड्रेड इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, पी का स्क्वायर हंड्रेड ऐसे उतर जाएगा, ये एक सौ चौवालीस इसके साथ गुणा में है, इधर जाएगा भाग में हो जाता है। वह बीमारी आ गई, मुसीबत, रुको। आप लोगों ने भी गाना सुना का? अलार्म लगा, चलो दस बटा बारह आएगा, पांच बटा छः।
सभी को समझ में आया? बोलो एक बार हाँ, यस। सभी को आया? फट से छापो, चलो छापो छापो। आया सभी को? इतना छोटा भी तो दिख रहा है। अच्छा यार, और कितना बड़ा लिखवाते हो मुझसे? बढ़िया तो दिख रहा है, तुम लोग को बड़ा दिखाने के चक्कर में हम गड़बड़ हो जाते हैं। चलो इनको और छोटा करो। इसमें बताओ क्या होगा। आ, देखो ये दो सौ पच्चीस जेड का स्क्वायर, ये इक्यासी दूसरे साइड ट्रांसफर होगा तो पॉजिटिव हो जाएगा जो निगेटिव है। ठीक है भैया, बढ़िया। अब यहां से जेड का स्क्वायर ऐसे रहेगा, ये इक्यासी, टू टू फाइव इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, जेड बराबर हो जाएगा ये वर्गमूल में। भाई साहब इक्यासी का वर्गमूल नौ होता है, टू टू फाइव का पंद्रह होगा। ठीक है, इनको हल कर लो तो तीन त्रिका नौ, तीन बचे पंद्रह। इनको चाहो तो बीच में पहले भी कट कर सकते थे तुम, ये तीन से डिवाइड हो जाता अंदर में ही, आपको हल करना आसान रहता। देखो पूरा दिख गया एक ही स्क्रीन में सारे सवाल ना, मैंने फालतू इतना फैला रखा था। चलो अच्छा है, स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, चलो लो फट से। एटीट्यूड वाली गर्ल थोड़ा शांत रहिए, क्योंकि एटीट्यूड मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। ये नाम से कमेंट आ रहा है, बाकी मुझे नहीं पता कौन है, लेकिन नाम से ही नफरत है, मतलब इस वर्ड से ही। चलो मिश्र द्विघात समीकरण, इनको हल करने की विधियां देखो भैया। वो तो था शुद्ध वाला अब तक जो हो रहा था, अब अशुद्धि वाले में आ जाओ। मिश्र द्विघात समीकरण, इनको हल करने की तीन विधियां हैं। गुणनखंड विधि, पूर्ण वर्ग बना करके हल करना, और एक सूत्र द्वारा, श्रीधराचार्य जी के सूत्र द्वारा। गुणनखंड विधि से हल करिए। चलिए आइए करते हैं। और हाँ, सभी साथी इस सेशन को लाइक कर दीजिए जल्दी से, आपकी जिम्मेदारी है। सुन रहे हो ना सभी? फटाफट सेशन को लाइक करिए पहले, फिर आगे बढ़िए, जल्दी करें। हो गया? आइए हल करते हैं। चलिए देखिए, आपसे प्रॉब्लम नहीं है, इस नाम से प्रॉब्लम है। सिंपल सा अपना नाम बनाइए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। फिलहाल के लिए आप कुछ भी रखिए। साथियों इनको हल कैसे करेंगे, इनमें यक्स की दो वैल्यू फाइंड होगी, द्विघात समीकरण है। जितने घात का समीकरण होगा उसके उतने ही मूल होंगे। मूल सुने हो कि नहीं कबो? पूरा नहीं चला ना ही है गंदई लाट ए ऐसे मूल, रूट बोलते हैं इनको इंग्लिश में शायद। मूल मतलब वो मूली की बात नहीं कर रहे हैं, हैंग कर रहा है का ही लग रहा है। आओ चलो हल करते हैं। देखो देखो लोग उबने लगे हैं, मुझे पता है। साथियों इस, इसमें सबसे अच्छा तरीका यह है, बीच वाले पद को तोड़ते हैं दो पार्ट में, ठीक है। कैसे तोड़ते हैं? पहले तो एक चीज आपको समझना होगा यहां, गुणांक और घातांक। जैसे मैंने लिखा नाइन वाई घात पांच, ठीक है, तो इसमें क्या है, y का पावर फाइव है, ठीक है, लेकिन y का गुणांक क्या है, क्या है बोलो? नौ है। y गुणांक क्या है? नौ है। इसमें x की पावर फोर का गुणांक क्या है? गुणांक को इंग्लिश में कोफिशिएंट बोलते हैं। यहां पर ये जो गुणांक की बात हो रही, कोफिशिएंट ना, सही बोल रहा हूं? चलो इसमें क्या है बोलो, x का, इसमें x Y Z का स्क्वायर, इसका गुणांक क्या है? बारह है, क्या है? ट्वेल्व है ना, है ना भाई साहब, समझ गए सब भाई? ठीक है समझ गया। तो अब मुझे एक बात बताओ तुम कि इसमें यक्स का गुणांक क्या है, क्या है? इंसान की अज़्म से जब दूर किनारा होता है तो तूफान में तूफान में टूटी किश्ती का एक भगवान सहारा होता है, समझ रहे हो? तो जहां पर कुछ नहीं होता है उसका भगवान सहारा मतलब इसमें मैथ में वन होता है गुणांक, क्या होता है? वन। अगर ये सिर्फ और सिर्फ ए है तो इसका घात भी वन माना जाता है, गुणांक भी वन माना जाता है। याद रखना हमेशा अपनी जरूरत के अनुसार प्रयोग करना, क्योंकि आजकल इंसान भी इंसान को जरूरत के हिसाब से ही प्रयोग कर रहा है, तो तुम कम से कम मैथ में ही समझ लो, ठीक है। आइए यक्स स्क्वायर माइनस आठ x plus twelve equal zero. तो साथियों इसमें यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, वन है, तो पहले इस गुणांक का ट्वेल्व में मल्टीपल करेंगे तो कितना हो जाएगा, इसको गुणा करो बारह एकम बारह ना, कितना होगा बारह। अब एक चीज याद रखना, क्या अगर यहां पर प्लस का चिन्ह है लास्ट में, दो ही चिन्ह होगा, लास्ट वाला चिन्ह अगर प्लस है तो ये नंबर लिखोगे, लास्ट वाला बारह है, ये बीच वाला आठ है। कोई दो गिनती बताओ जिसको जोड़ने पर आठ आ जाए और गुणा करने पर बारह आ जाए, बताओ बताओ। आइए देखिए, दो गिनती जिसको जोड़ने पर क्या आ जाए, आठ आ जाए, गुणा करने पर बारह आ जाए, है कोई का ऐसे? कोई बता भैया, बोलो। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, छह धन दो तो छह गुणा दो, बहुत अच्छा। तो आठ की जगह पे हम इनको ऐसे पहले लिखेंगे, आठ की जगह पे लिखेंगे छह धन दो, बाहर पे यक्स और ये बारह ऐसे रहेगा बराबर जीरो। इनका काम खत्म, इनसे गर्ज पूरी हुई, इनको भगाओ यहाँ से। यक्स स्क्वायर माइनस छः का यक्स में गुणा छः यक्स, पहले माइनस है खुलेगा ब्रैकेट तो दो यक्स और धन बारह इक्वल जीरो। ठीक, डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो फट से छापो। अब देखो इसमें कॉमन लेंगे, इन दोनों में कॉमन लेंगे, इन दोनों में, इसमें यक्स कॉमन होगा तो यक्स माइनस छः बचेगा, इसमें माइनस दो कॉमन होगा तो यक्स माइनस छः बचेगा बराबर जीरो। जो दो जगह लिखा था उसको एक जगह कर लेते हैं और ये और ये मिला करके एक और पद बन जाता है बराबर जीरो। ठीक है, तो यक्स माइनस छः बराबर जीरो, तो यक्स बराबर कितना आता है छः। ठीक है, इसमें x minus दो बराबर जीरो करोगे तो x बराबर दो आएगा। सभी को समझ में आया? ये x के दो वैल्यू आया, एक दो आया, एक छः आया, ठीक है। द्विघात समीकरण है तो दो ही वैल्यू आएंगे, ठीक है भैया। कोई डाउट किसी को नहीं? दूसरे वाले में कोई x का मान बताए, कितने लोग बता लोगे? हसन साहब दोबारा से वीडियो देखिए, रिपीट करिए, ठीक है। ये लाइव चल रहा है, लाइव के बाद में आप दोबारा देखिएगा। चलो देखो, आओ सबसे पहले इनका मल्टीपल करोगे इसमें तो कितना होगा, छः छः छत्तीस, कितना आएगा छत्तीस ना। तो जो छत्तीस आया इनको लिख लो पहले। ये क्या का का करने पाएगा, गुणा करने पर, ठीक है। इनका इसमें गुणा किया, कितना आया छत्तीस। अब कोई दो ऐसी गिनती बताओ जिसको गुणा करने पर छत्तीस आए और जोड़ने पर ग्यारह आए, बताओ बता भैया। जोड़ने पे ग्यारह आए, गुणा करने पर छत्तीस आए। नौ चौक छत्तीस, नौ चार तेरह, सोचा बताओ भाई, चलो बोलो। छः पाँच ग्यारह, छः पंचे तीस, नहीं पाँच छंग तीस, छत्तीस आना चाहिए भैया, हैं ना वही का। जो लोग पांच और छह बता रहे हैं गधा, पांच और छह ग्यारह होगा, लेकिन पांच छंग तीस होगा, छत्तीस चाहिए। तो नौ चौक छत्तीस ना, नौ चार तेरह नहीं बनेगा ना। सोचो और बताओ। ये कुछ ऐसे भी इक्वेशन है जो इस तरीके से नहीं बनते हैं सिंपल तरीके से, ठीक है, तो उनको सूत्र द्वारा करते हैं, यही होते हैं जो। फिलहाल अभी आप ट्राई कर लो, फिर बताते हैं। चलो, पता नहीं कहाँ चला जाता है। ठीक है ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। चलो ठीक है, नहीं बनेगा तो ये सूत्र द्वारा बनेगा। ठीक है भैया, फार्मूले से होगा ये, ये फार्मूले से होगा। नहीं बन रहा, ठीक है जाने दो, छोड़ो इनको बाद में बताएंगे। फार्मूले से होगा ये, ये गुणनखंड विधि पे डायरेक्ट नहीं होगा आसानी से। चलो अगले पे आओ। इसमें गुणा करने पर छत्तीस आए, छह छक छत्तीस ना, गुणा करने पर छत्तीस आए, बीच में तेरह है तो जोड़ने पर तेरह आए। बताओ इसमें पॉसिबल है ना, तो हो जाएगा। चलो ठीक है, इसमें नौ और चार हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नौ और चार, तो छह एक्स स्क्वायर माइनस ये नौ धन चार, ठीक है, बाहर से यक्स और प्लस सिक्स इक्वल जीरो, तो ये हो जाएगा साथी मेरे छह एक्स का स्क्वायर माइनस इसका गुणा होगा नौ एक्स, ब्रैकेट खुलेगा, अगर ये माइनस है तो ये अंदर का माइनस हो जाएगा। इन दोनों में कॉमन लोगे, इन दोनों में कॉमन लोगे, कितना आएगा, कितना आ रहा है, लोग नौ और चार बता रहे हैं। ठीक है, इसमें बाबू कॉमन लोगे तीन एक्स, तो दो एक्स बचेगा माइनस तीन बचेगा, माइनस दो कॉमन लोगे तो दो एक्स माइनस तीन इनमें भी बचेगा। ये दो एक्स माइनस तीन एक बार लिख देंगे जो दो जगह लिखा है कॉमन के बाद। ये तीन एक्स और माइनस दो ये मिला के एक और पद बन जाता है। ये तीन इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, ये दो इधर गुणा में है एक्स के साथ में, इधर भाग में हो जाएगा। जिनको ये बिल्कुल नहीं आ रहा वो बेसिक मैथ सीखें, पहले जीरो लेवल से देखें बाबू, ठीक है। जब तक जीरो लेवल नहीं देखोगे नहीं आएगा। लिखो फट से छापो, चलो लिखो, यदि तीन एक्स माइनस दो बराबर जीरो, तो एक्स बराबर क्या होगा, ये उधर जाएगा दो प्लस में हो जाएगा और तीन इधर जो एक्स के साथ गुणा में है भाग में आ जाएगा। ठीक है, हो गया, दोनों मूल आ गए इसके इक्वेशन के, दोनों मूल आ गए, एक ये आ गया एक ये आ गया, ये आंसर है।
कोई डाउट किसी को नहीं ना? आगे बढ़े, चलो अगला समझो। यहाँ पे इसमें क्या है, इसका गुणा करो गुणांक का, भाई साहब गुणांक इसमें एक है तो गुणा करोगे तीस में तो तीस ही रहेगा। अब कोई दो गिनती बताओ जिसको गुणा करने पर तीस आए और जोड़ने पर ग्यारह आए, है कोई क्या? सोचो और बताओ। हम्म कोई गिनती है ऐसी? हाँ है, सोचो सोचो। जो फालतू बात कर रहे हैं ना, मन करता है उठा उठा कर कूच डाल। इसको मॉनिटर बनना है, देर में आई है, मुंह धुली नहीं है, मक्खी लग रहे हैं, नाक बह रही है, मॉनिटर बनने की शकल है? जा शीशम देखो, आईनम देखो जाके, है शकल? हाँ उत्तर तो एक को नहीं देना है, नहीं मुझे मॉनिटर बनना है। कौन गांव से आई हाथ हुआ है, पढ़ा लिखा नहीं ना, मॉनिटर बनेगा है। गुणा करने पे ग्यारह आए और जोड़ने पर, गुणा करने पे तीस आए, जोड़ने पर ग्यारह आए, आ जाएगा पांच और छह, पांच अंक तीस। ठीक है, यक्स स्क्वायर ऐसे लिख देंगे, माइनस ग्यारह की जगह पर हम छह धन पांच लिख सकते हैं, इंटू यक्स, ये बहरे था वैसे रहेगा, तीस बराबर जीरो। ठीक है भाई, रोहित ब्लॉक ना करो। ठीक है बढ़िया। अब ये यक्स का स्क्वायर देखो, इधर जगह नहीं, थोड़ा यहां लिखूंगा मैं, और माइनस ये यक्स का गुणा अंदर में होगा तो छह यक्स, और शुरू में माइनस है तो अंदर के चिन्ह जो प्लस के हैं वो माइनस के हो जाएंगे, तो ये माइनस हो जाएगा पांच और यक्स में गुणा होगा पांच यक्स, और प्लस ये थर्टी इक्वल जीरो। ठीक है, इन दोनों में कॉमन लेंगे, कोई बताए क्या कॉमन होगा? चलो बताओ, ए मॉनिटर बता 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 बताओ, मॉनिटर बनना है बताओ।
इन दोनों में क्या कॉमन हो सकता है? कॉमन का मतलब जानते हो? नहीं जानते हो? देखो बता देता हूं थोड़ा सा। जैसे मेरे इस हाथ में रिमोट है, एक मोबाइल है, और मेरे इस हाथ में एक मोबाइल है। ये बताओ दोनों हाथ में कॉमन क्या है? ऐसी वस्तु जो दोनों में है वो कॉमन है। रिमोट कॉमन नहीं है क्योंकि रिमोट सिर्फ एक है, सिंगल है। मोबाइल डबल है, दोनों में है, मोबाइल कॉमन है। तो जो दोनों में होगा वही कॉमन होगा। जैसे कहते हैं ना, हमारा भी पढ़ने में मन नहीं लगता, हमारी दोस्तवा का भी मन नहीं लगता है, हम भी नालायक हैं वो भी नालायक है, तो ये नालायक वाला जो गुण है दोनों में कॉमन है। पहली दफा देखा उसे तो धड़का जोरों से। अरे ये अलार्म बज रहा है, मैं गा नहीं रहा हूं। चलो देखो, इन दोनों में यक्स कॉमन है, क्या बचेगा? एक्स माइनस छः माइनस पांच कॉमन है। एक चीज है, इस तरीके के सवाल में एग्जाम उग्जाम में ध्यान देना, अगर एक बराबर नहीं आ रहा तब वो एक बराबर जबरदस्ती लिख देना, दोनों कोष्टक में सेम चीज आनी चाहिए, ठीक है। चलो तो ये x minus छः एक जगह लिख देंगे और x minus पांच बराबर जीरो। x के क्या क्या मान आएंगे बताओ भाई? एक छः आएगा, एक पांच आएगा। एक चीज जान लो, वैल्यू वही आती लास्ट में जो हिया आती, हिया जोड़ने वही आता है। तो जब इनको जीरो के बराबर करोगे, अब तक देखते आए हो छह और पांच आएगा बस यक्स का मान। फालतू का लिखें, लिखो। दुआ कुमारी, ये बताओ आपका नाम यही है या फिर आप इस क्लास में दुआ के नाम से रख के आई हुई, बताओ ईमानदारी से। मैंने आज तक नाम सुना था पंकज नाम होता था, अब लोग रंकज भी रख लेते हैं, समझ रहे हो? इतनी जनसंख्या हो गई है, ओम नमः शिवाय कर करके लोग इतने बढ़ गए हैं। काहे को ऐसा बोल रहा हूँ, बुरा नहीं मानना। आजकल इस देश में ना कोई अगर सेक्स एजुकेशन की बात करता है या सेक्स के बारे में बात करता है, बहुत गंदीला माना जाता है। कहीं कोई चर्चा नहीं करना चाहता, ना घर में, ना परिवार में, ना स्कूल में, ना कॉलेज में। लेकिन जनसंख्या पूरे विश्व को पीछे कर चुकी है, समझ रहे हो? तो भजन करने से तो हो नहीं रहा है, समझ ही रहे हो। मैं ऐसा बोला क्यों? क्योंकि मैं देखता हूँ आजकल लोगों के नाम जो है, किसी कोई बुरा ना माने, कोई दिल पे ना ले, लेकिन ऐसे ऐसे नाम आ रहे हैं जैसे जैसे मतलब चाइना वाइना अमेरिका अमेरिका में होते वैसे कुछ शुद्ध नाम जो होते थे उनको उलट के पलट के इधर से उधर पे उधर पे इधर पे बड़े नाम बनाए जा रहे हैं।
चलिए आगे बढ़ें। देखिए मैं किसी के नाम पे कमेंट नहीं कर रहा हूं, मैं एक बात बता रहा हूं, सिंपल सी जानकारी जानना चाहिए सब कुछ दुनिया में रहते हो। कितना आएगा इसको कौन कौन कर लेगा? देखो अब ये कुछ होमवर्क लिख लो यार, मैं बहुत करवा दिया, होमवर्क लिखो। कोई कह रहा नाम में क्या लिखा है, भैया नाम से ही आपका पूरी जिंदगी डिसाइड होती है। नाम का बहुत बड़ा महत्व होता है किसी इंसान का, बहुत बड़ा महत्व होता है नाम का जिंदगी में। ये होमवर्क है, घर से करना। ये भी होमवर्क है, इसको भी घर से करना, चाहे दुआरे करना, कहीं भी करना। तो ये भी देख लो, फिर इसी में लगे हाथ, दिख गया। जीत हासिल करनी है तो काबिल बनिए, क्योंकि कुत्ते को भी किस्मत की रोटी मिल जाती है। और दूसरा कि अपनी चमक हमेशा बरकरार रखिए, क्योंकि सूर्यास्त होने के बाद लोग अपने दरवाजे बंद कर लेते हैं। चमक का मतलब ये नहीं कि लीपा पोती करके पेंट लगा लो मुंह में। चमक का मतलब आपके गुण प्रगुण और बहुत सारी चीजें हैं जिनको देख करके लोग आपकी तरफ अट्रैक्टिव होंगे। और हाँ, उन आशिकों के लिए एक बड़ी ज़रूरी बात है, उन आशिकों के लिए जो ये कमेंट में परेशान है पूरे टाइम मैंने देखा कि देखो जिनका टूट गया है वो लोग संभाल के बैठे हैं, अब उसमें जो एनर्जी निकल रही है उसको सही दिशा में लगाएं। और इस दुनिया में, इस देश में ना कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं होती, हर चीज़ बदलता रहता है, हर समय बदल रहा है, हर समय बदल रहा है, उस तरह इंसान भी बदल रहा है। तो उन बदलाव को स्वीकार कीजिए, ज़िंदगी में आगे बढ़िए। और दूसरी बात क्या कि अगर आप किसी काम के नहीं हो ना तो कोई तुम्हारी तरफ देखने वाला भी नहीं है, बोलना और कुछ तो बात ही छोड़ो। तो किसी काम के बनो, किसी की ज़रूरत पूरी कर सको, क्योंकि आजकल लोग ज़रूरत से चलते हैं। ज़रूरत बहुत बड़ी चीज़ होती है, और वही ज़रूरत जो आपको मुझसे जोड़ के रखी है, क्योंकि आपको पढ़ना है इसलिए आप क्लास में आए हो, है ना। कड़वा है लेकिन सच है। बहुत बहुत धन्यवाद।